Welcome to learn microbiology. आज हम जिस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे उसका नाम है ग्राम स्टेनिंग। सो आइए देखते हैं कि ग्राम स्टेनिंग क्या है। ग्राम स्टेनिंग बेसिकली एक टेक्निक है जिसके ज़रिए हम बैक्टीरिया को दो मेजर ग्रुप्स में डिवाइड करते हैं उनकी सेल वॉल की कंपोजिशन के बेसिस पर। अच्छा, ये कौन-कौन से दो मेजर ग्रुप्स हैं? इनमें सबसे पहले तो आ जाता है ग्राम पॉजिटिव और उसके बाद है ग्राम नेगेटिव। ये जो टेक्निक है वो डेवलप की गई थी हैंस क्रिस्टियन ग्राम की जानिब से 1884 में। Microbiology की फील्ड में ग्राम स्टेनिंग की बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस है because it is the identification process of bacteria. So इस टेक्निक को परफॉर्म करते हुए हम इन्फेक्शियस डिजीज़ को ईजिली डायग्नोस कर सकते हैं। अब ये जो आप नोट देख रहे हैं इसमें लिखा हुआ है कि ग्राम ने अपने स्टेनिंग प्रोसीजर में सेफ्रानिन को as a counter staining agent use नहीं किया था। वो किया गया था एक जर्मन पैथोलॉजिस्ट की जानिब से जिसका नाम है कार्ल वेगर। अब आइए देखते हैं कि इस टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। सो, इन चीज़ों में आ जाता है bacterial liquid culture, wire loop, glass slide, Bunsen burner, wash bottle, forceps, staining tray, microscope, crystal violet, Gram's iodine, ethyl alcohol 95% और लास्ट में हमारे पास है सेफ्रानिन। अच्छा, इस स्लाइड में आप वो सारे रिएजेंट्स और इक्विपमेंट्स देख सकते हैं जो हम इस टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए यूज़ करेंगे। अब आ जाते हैं प्रोसीजर के ऊपर। सो प्रोसीजर में सबसे पहले आ जाता है हमारे पास स्टेप नंबर वन। इस स्टेप में हमने वायर लूप की हेल्प से बैक्टीरियल लिक्विड कल्चर को ऑयल फ्री ग्लास स्लाइड पे पुट करना है और सीमियर बनाना है। स्टेप नंबर वन के बाद बात करेंगे स्टेप नंबर टू की। अब इस स्टेप में हमने बंसन बर्नर की हेल्प से सीमियर को इनडायरेक्ट फ्लेम देना है। स्टेप नंबर टू के बाद आ जाते हैं बहुत ही इम्पॉर्टेंट स्टेप की जानिब, जो है step number three. Step number three में हमने क्रिस्टल वायोलेट के कुछ ड्रॉप्स ऐड करने हैं सीमियर में और एक मिनट तक वेट करना है। एक मिनट के बाद क्रिस्टल वायोलेट को वाटर से वॉश कर देंगे। अब इससे होगा क्या कि जितना भी एक्स्ट्रा या अनबाउंडेड क्रिस्टल वायोलेट होगा वो रिमूव हो जाएगा। अब इस स्टेज पर सारे जो बैक्टीरियल सेल्स हैं वो हमें पर्पल कलर के दिखने लगेंगे, चाहे वो ग्राम पॉजिटिव हो या फिर gram negative. Step number three के बाद बात करते हैं स्टेप नंबर फोर की। स्टेप नंबर फोर में हमने सिमियर के ऊपर ग्राम्स आयोडीन ऐड करना है एंड अगेन एक मिनट तक वेट करना है और फिर वाटर से वॉश कर देना है ताकि एक्स्ट्रा आयोडीन रिमूव हो जाए। ये सेम प्रोसेस है जो हमने स्टेप नंबर थ्री में परफॉर्म किया। इस स्टेप तक भी हमें सारे के सारे जो सेल्स हैं वो पर्पल कलर के ही दिखेंगे। ग्राम्स आयोडीन को हम एज अ मॉर्डेंट यूज़ करते हैं जो कि क्रिस्टल वायोलेट को बाइंडिंग में हेल्प करता है।
अब स्टेप नंबर फोर के बाद बात करेंगे स्टेप नंबर फाइव की। स्टेप फाइव में हमने 95 परसेंट इथाइल अल्कोहल को यूज़ करना है as a decolorizing agent for 30 seconds और इसको भी उसके बाद वाटर से वॉश कर देंगे ताकि एक्स्ट्रा जो डीकलराइजिंग एजेंट है वो रिमूव हो जाए। अब इस स्टेज के ऊपर जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया हैं वो हमें पर्पल कलर के दिखेंगे और ग्राम नेगेटिव हैं वो अपना पर्पल कलर खो देंगे, वो हमें कलरलेस दिखेंगे। अब स्टेप नंबर फाइव के बाद आ जाते हैं लास्ट स्टेप के ऊपर, जो है हमारे पास स्टेप नंबर सिक्स। इसमें हम सेफ्रानिन को यूज़ करेंगे as a counter stain. Same वही प्रोसेस है जो पहले परफॉर्म करके आए हैं। सेफ्रानिन ऐड करेंगे, एक, एक मिनट तक वेट करेंगे और फिर उसको वाटर से वॉश कर देंगे। ये इस टेस्ट का लास्ट स्टेप है जो बेसिकली ग्राम ने परफॉर्म नहीं किया गया, नहीं किया था, जैसे कि हम पहले बात करके आए हैं इसके ऊपर। इस स्टेप के बाद हमने स्लाइड को ड्राई कर देना है और फिर उसे माइक्रोस्कोप के 100 ऑब्जेक्टिव लेंस पर ऑब्जर्व करना है। हमें नज़र आएगा कि ग्राम पॉजिटिव सेल्स ने पर्पल कलर रिटेन किया है और ग्राम नेगेटिव सेल्स ने पिंक कलर रिटेन किया है। That's it for now. Thanks for watching.